नमस्कार, स्वागत है झारखंड की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर, झारखंड में ठंड ने दी दस्तक, 10 डिग्री तक गिरेगा पारा। झारखंड में ठंड दस्तक दे चुकी है। सुबह के समय कोहरा भी छाने लगा है। सुबह शाम ठंड और दिन में धूप सेहत पर असर डाल सकती है। शुरुआती ठंड के इस दौर में लोगों को सतर्क रहने की जरूरत है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार आने वाले तीन से चार दिन में तापमान में तीन चार डिग्री तक की गिरावट हो सकती है। वहीं छठ पूजा के दौरान भी अच्छी खासी ठंड में वृद्धि हो सकती है। छठ के बाद एकदम से पारा लुढ़कने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार नवंबर के आखिरी तक रात में पारा 10 डिग्री सेल्सियस तक गिर सकता है। इसके बाद ठिठुरन बढ़ने की संभावना है। फिलहाल अभी रात में टेम्परेचर 17 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहता है। आने वाले सप्ताह में सुबह शाम कोहरा छाए रहने की संभावना है। वहीं बीच में बादल भी छाए रह सकते हैं, लेकिन बारिश नहीं होगी। झारखंड में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की चुनावी जनसभा, घुसपैठ और रोटी बेटी माटी पर जोर। झारखंड में विधानसभा चुनाव की गहमा गहमी जोर पर है। इस बीच झारखंड के गढ़वा और चाईबासा में पीएम नरेंद्र मोदी ने अपनी पहली जनसभा की। इसका फोकस पॉइंट था रोटी बेटी माटी महिला और युवा। भाषण की शुरुआत उन्होंने छठ पर्व की शुभकामना के साथ की। इसके बाद उन्होंने तीन नवंबर को जारी भाजपा के संकल्प पत्र को ऐतिहासिक और झारखंड के विकास के लिए महत्वपूर्ण बताया। खास बात रही कि पूरे भाषण में पीएम मोदी ने झारखंड मुक्ति मोर्चा पर हमला तो बोला, लेकिन सोरेन परिवार का नाम नहीं लिया। खबरों की माने तो ऐसा करने के पीछे उनका आदिवासियों को साधने का प्रयास भी हो सकता है। आदिवासी समाज में सोरेन, शिबू सोरेन परिवार की पैठ अभी भी बरकरार है। झारखंड के धनबाद से बड़ी खबर है। यहाँ भीषण सड़क हादसे में एक ही परिवार के तीन लोगों की दर्दनाक मौत। झारखंड के धनबाद जिला में एनएच 19 पर तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला। जीटी रोड पर हुए सड़क दुर्घटना घटना में एक ही परिवार के तीन लोगों की दर्दनाक मौत की खबर है। वहीं दो घायल बताए जा रहे हैं। खबर है कि दोनों को इलाज के लिए S N M M C H अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां एक की हालत गंभीर बनी हुई है। हादसे से पहले सड़क पर किनारे स्कूल छोड़ने के लिए खड़े थे। बता दें कि गोविंदपुर थाना क्षेत्र के फरीगडी साहेबगंज रोड के समीप कोलकाता रूट से दिल्ली की ओर जा रही तेज रफ्तार पिकअप वैन की चपेट में आने से तीन लोगों की दर्दनाक मौत हो गई। इस हादसे के बाद लोग काफी आक्रोशित हो गए और जीटी रोड को जाम कर दिया। हाईवे के दोनों लेन में लगभग दो किलोमीटर लंबी वाहनों की कतार लगने से सड़क जाम हो गई। हालांकि लोगों के शांत होने के बाद जाम हटाई गई और सुचारू रूप से यातायात को बहाल किया गया है।
झारखंड सरकार की याचिका पर सर्वोच्च अदालत 8 नवंबर को करेगा सुनवाई। झारखंड के संथाल परगना में बांग्लादेशी घुसपैठियों के मामले में झारखंड सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर झारखंड हाईकोर्ट के फैसले को चुनौती दी है। सुप्रीम कोर्ट 8 नवंबर को इस मामले की सुनवाई करेगा। झारखंड सरकार ने हाईकोर्ट के उस निर्देश को चुनौती दी है जिसमें घुसपैठ की जांच के लिए केंद्र सरकार और राज्य सरकार को फैक्ट फाइंडिंग फाइंडिंग कमेटी गठित करने और अधिकारियों के नाम तय कर, कर बताने का निर्देश दिया गया है। संथाल के छह जिलों में बांग्लादेशी घुसपैठ से वहां के डीसी ने इनकार कर दिया है। डीसी द्वारा हाईकोर्ट में दाखिल शपथ पत्र पर याचिकाकर्ता ने आपत्ति दर्ज कराई थी। बता दें कि इस मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट में भी एक मामला लंबित है। हाईकोर्ट ने कहा कि अगर इस मामले की जांच के लिए एक कमेटी बन जाती है तो क्या दिक्कत है। पंजाब नेशनल बैंक में ऑफिस असिस्टेंट की निकली भर्ती। अगर आप पंजाब नेशनल बैंक में ऑफिस असिस्टेंट्स के पद पर भर्ती होना चाहते हैं तो पंजाब नेशनल बैंक ने संविदा के आधार पर ऑफिस असिस्टेंट के पद पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया है। बता दें कि विज्ञापन के अनुसार पंजाब नेशनल बैंक की ओर से निकले गए ऑफिस असिस्टेंट के पद पर आवेदन प्रक्रिया से लेकर आवेदन करने के लिए महत्वपूर्ण दस्तावेजों की जानकारी वेबसाइट में दी गई है। ऑफिस असिस्टेंट भर्ती 2024 के तहत पंजाब नेशनल बैंक की तरफ से संविदा के आधार पर निकाले गए ऑफिस असिस्टेंट के पद पर आवेदन करने के लिए 25 अक्टूबर 2024 को विज्ञापन जारी किया गया है। पंजाब नेशनल बैंक में निकले ऑफिस असिस्टेंट के पद पर आवेदन प्रक्रिया 25 अक्टूबर 2024 से शुरू हो चुके हैं, जबकि ऑफलाइन आवेदन करने की अंतिम तारीख 15 नवंबर 2024 निर्धारित की गई है। राशन कार्ड धारकों को अब कम मिलेगा चावल, सरकार ने एक नवंबर से लागू कर दिया यह नया नियम। एक नवंबर से भारत सरकार ने राशन कार्ड धारकों के लिए चावल और गेहूं की मात्रा में बदलाव किया है। खबरों की माने तो अब सामान जी हाँ समान रूप से ढाई किलो चावल और गेहूं मिलेगा। साथ ही ई केवाईसी की अंतिम तारीख इकतीस दिसंबर तय की गई है। भारत सरकार समय समय पर देश की गरीब और ज़रूरतमंद जनता के लिए नई योजनाएं लेकर आती है, जिससे उन्हें सस्ते दरों पर खाद्य सामग्री मिल सके। ऐसे ही एक बदलाव की घोषणा करते हुए सरकार ने एक नवंबर 2024 से राशन कार्ड धारकों के लिए राशन वितरण में कुछ अहम बदलाव किए हैं। इन बदलावों का उद्देश्य राशन की उपलब्धता और वितरण को समान रूप से सुनिश्चित करना है।
एक नवंबर से लागू किए गए नए नियमों के तहत अब राशन कार्ड धारकों को चावल और गेहूं की मात्रा में परिवर्तन किया गया है। पहले जहां राशन कार्ड धारकों को तीन किलो चावल और दो किलो गेहूं मिलते थे, अब उन्हें दोनों ही ढाई किलो की मात्रा में मिलेगा। यह बदलाव इसलिए किया गया है ताकि खाद्य सामग्री की संतुलन बना रहे और हर व्यक्ति को समान रूप से लाभ मिल सके। डब्ल्यू एच ओ ने दी चेतावनी, इन चीज़ों को खाने से हो सकते हैं गंभीर बीमारी के शिकार। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने हाल ही में कुछ अनहेल्दी फूड्स की लिस्ट जारी की है, जिन्हें नियमित रूप से खाने से गंभीर बीमारियों का खतरा बढ़ सकता है। इनमें मोटापा, हृदय रोग, कैंसर और डायबिटीज जैसी कई बीमारियां शामिल हैं। स्वास्थ्य जीवन शैली बनाए रखने के लिए यह ज़रूरी है कि हम अपने आहार में बहुत सोच समझकर खाद्य पदार्थों को शामिल करें। मिसेस्ड मीट जैसे, जी हाँ, प्रोसेस्ड मीट जैसे सॉसेज, हैम और बेकन में सोडियम और संरक्षक रसायनों की अधिक मात्रा हुई होती है, जिससे इसे लंबे समय तक सुरक्षित रखा जा सके। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार इनका अधिक सेवन कोलोरेक्टल, जी हाँ, कोलोरेक्टल कैंसर को बढ़, खतरा बढ़ा सकता है। इसके अलावा शुगर मिक्स ड्रिंक्स जैसे सोडा और एनर्जी ड्रिंक्स में अत्यधिक कैलोरी होती है, जो वजन बढ़ाने और टाइप टू डायबिटीज़ का कारण बन सकती हैं। डब्ल्यू एच ओ इसके बजाय पानी और ताज़े फलों के रस का पानी इस्तेमाल करने की सलाह देता है। ट्रांस फैट वाले खाद्य पदार्थ जैसे पैकेज्ड स्नैक्स, फास्ट फूड और मार्जरीन हृदय स्वास्थ्य के लिए बेहद हानिकारक माने जाते हैं। यह खराब कोलेस्ट्रॉल के स्तर को बढ़ा बढ़ाते हैं और अच्छे कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करते हैं, जिससे हृदय रोग का खतरा बढ़ जाता है। इसके अलावा वाइट सॉल्ट, सफ़ेद नमक का अधिक सेवन सेहत के लिए नुकसानदायक हो सकता है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार प्रतिदिन पाँच ग्राम से अधिक नमक का सेवन उच्च रक्तचाप और हृदय रोगों का जोखिम बढ़ा सकता है। खासकर चिप्स, डिब्बाबंद भो, भोजन और फास्ट फूड में अतिरिक्त नमक होता है, जिसे कम मात्रा में ही खाना चाहिए। ट्राई ने ठगों के लिए शुरू किया ये काम। भारत में साइबर फ्रॉड के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। ठग नए नए तरीकों से लोगों को ठगने में जुटे हैं। इस समस्या का समाधान निकालने के लिए सरकार सक्रिय हो गई है और भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी ट्राई ने टेलीकॉम ऑपरेटरों को निर्देश दिया है कि वे यूजर्स के डेटा को सुरक्षित सुरक्षा के लिए आवश्यक कदम उठाएं। इसके तहत नियमों में बदलाव के लिए पहले एक सितंबर तक का समय दिया गया था, लेकिन हाल की रिपोर्ट्स के अनुसार ट्राई ने इसे अंतिम तारीख को बढ़ाने का फैसला किया है। रिपोर्ट के अनुसार ट्राई ने एक महीने के लिए तारीख को बढ़ा दिया है और अब यह एक दिसंबर होगी। इसका मतलब है कि टेलीकॉम कंपनियों को अब कॉमर्शियल मैसेज के लिए नए ट्रांसबिलिटी नियम लागू करने के लिए एक महीने का और समय दिया गया है।
इस सरकार के फैसले से रिलायंस जियो, वोडाफोन आइडिया, एयरटेल और बीएसएनएल के ग्राहकों के लिए स्कैमर्स से बचना आसान हो जाएगा। इससे यूजर्स की, जी हाँ, यूजर्स को ठगी से बचने में मदद मिलेगी। उम्मीद है कि जल्द ही यह मॉडल तैयार किया जाएगा जिससे ठगी को रोकने में मदद मिलेगी। नए नियमों के लागू होने से लोगों को सुरक्षित महसूस होगा और वे बिना किसी चिंता के अपने फ़ोन का इस्तेमाल कर सकेंगे। 18 माह के एरियर को लेकर आई बड़ी खबर, सरकार के इस ऐलान से खुशी से झूम उठे कर।